Hello everyone, Hello dear moms, आज मैं बच्चों को before, after and between सिखाने वाली हूँ, तो proper आप मेरा idea ले लिजिए, देख लिजिए कि मैं कैसे सिखा रही हूँ बच्चों को, आप ऐसे ही सिखाईएगा, आए स्टार्ट करती हूँ, सबसे पहले तो मैंने ये कुछ animals लिखे हैं, इनको आप बच्चों को proper दिखाईएगा, बारवाल, games की तरह खेलिएगा, कि play करिएगा, कि before, after, between, तो आप पहले तो इसको between को यहां से हटा लेते हैं, one side करते हैं, फिर बोलेंगे कि who is the before, who is the after, तो after यह है elephant और यह है rhinosaurus, फिर जब before, after बच्चे learn कर लेंगे, समां understand हो जाएंगे, तो आप एक और option दिजेगा, before, tortoise, and after, frog, before, tortoise, after frog, before, frog, after, tortoise, फिर जब आपको between से खाना है, तो फिर हम यह यह वाला paper आप इस तरीके से रखिए, before, tortoise, between, starfish, and after, frog, between, tortoise, and frog के between कौन है, starfish, and dolphin भी है, और, जब frog भी हो सकता है, dolphin, after हो सकती है, इस तरीकी से change कर करके, आप बच्चे को understand कराएंगे, यह तो एक option हो गया, आप कोई भी animals ले लीजिए, numbers of colors ले लीजिए, कुछ भी ले लीजिए, फिर कुछ cards बनाएए, जिसमें आपको बच्चे को play करना है, कि सबसे पहले आप between लगाएए, between कौन है, lion है, elephant, after है, before, rhinoceros, फिर elephant, after, lion, between, elephant, इस तरीके से यह game काफी अच्छा है, interesting हो बच्चे सीख जाएंगे, फिर आती बात हमारे return में, यह हमारे exam के लिए हमेशा ही गाम आएगा, यह proper बच्चों को LKG में understand कराना ही है, यह तो एक game हो गया, यह after, before, आपको UKG में writing numbers प्रॉपर आने चाहिए, understand होने चाहिए, LKG में आप games के साथ और इस तरीके से easily समझा सकते हैं, अब stand करती हूँ मैं, जैसे मैंने यह 10 तक number कर लिया, आपको जितना भी करना है, मैंने तो सिर्फ 10 का ही लिखाया, 20 तक, 30 तक numbers इस तरीके से write करवा लीजिए बच्चे से, आप खुद करिएगा, फिर before, तो यहाँ पर बच्चे को बताना है कि two, before कौन सा number है, one है, before means पहले होता है, before में यह arrow before के लिए, जब हम back में जा रहे हैं, तो before है, जब हम आगे की तरम जा रहे हैं, तो after, और जब हम बीच का center देख रहे हैं, दोनों के दो नम्बरों के बीच में, तो between है, तो after, sorry, before, after, और between, यह है हमारा before, ओके, now start, two से before कौन सा number है हमारा, one, and four से before, three, seven से before, six, eight से before, seven, ten से before, nine, इसी तरीके से, one after, one के after, यानि की after मतलब हमें आगे की तरफ जाना है, after जाना है, before मतलब मुझे पहले पीछे की तरफ जाना है, तो after means हमें, one के बार, two, after three, four, after five, six, अब हम लोगो तो याद हैं क्योंकि हम लोगो जानते हैं, लेकिन बच्चे इतनी आसानी से नहीं कर पाएंगे, तो आपको बच्चे को बार बार, proper, understand कराना है, eight after, eight after, nine, seven after, eight, two after, three, nine after, ten, इस तरीकि से आपको बच्चे को समझाना है और फिर ये complete हो जाएंगे, इसके बाद आप between कैसे सिखाएंगे, between के लिए मैंने ये बीच में column बना रखा है, तो बच्चे को हम बताएंगे, ये number, four और five, और six, तो आप four and six write करेंगे, और फिर बच्चे से पूछेंगे, कि four and six के between कौन है, four से before था three, after था seven, लेकिन four और six के between कौन है, तो five, बच्चे को write down करवाएंगे, फिर है हमारा two between four, seven between nine, eight between ten, इस तरीके से बच्चे से write down करवाना है आपको, four between five, two between four, two between four, three, seven between nine, eight, three, five, eight between ten, nine, तो इस तरीके से हमारे between understand कराएंगे, for example मैं ये भी दे दीजिएगा, बताइएगा, for example ये भी आपको मैंने understand कराया था starting में, फिर आप सीट ऐसे बच्चों को different different बनाईएगा, लेके one से लेके ten तर, इसके अंडर में ही आप बच्चों को understand कराएंगे, उसके बाद, जब second stage आती है, जब हमारा ये है, बच्चों को learning सिखा जाता है, LKG में, ये LKG का course है, LKG का, and ये UKG, ये आपका UKG में आएगा, UKG में हम थोड़ा सा number start ज़्यादा कर देते हैं, last में, LKG के last में तो आप सिखा सकते हैं, लेकिन UKG में आपको proper large number से start करना है, तो UKG में समझाने का time, LKG में था, UKG में समझाने का time नहीं है, आपको work करने का time है, फिर भी आप starting से सिखाएंगे, तो इसी तरीके से सिखाएंगे, छोटे number से, तो after, 8 before, आपका है 7, इसी तरीके से बच्चे last तक आप ज़्यादा से ज़्यादा बड़ा number देंगे, मैंने ये after भी दे दिया है, और ये before भी दे दिया है, फिर between, फिर between में आप start करेंगे जब, तो छोटा number लेंगे, कम से कम numbers लेंगे, वो understand कराएंगे, फिर large number की worksheet देंगे, तो ऐसे मैंने तो one ही work sheet बनाई है, आप एसको कई वार practice कराईएगा, हाँ बेटा ये बताईए, इसमें before, after, between बताईएगा, before कौन सा है इसमें, और after कौन है, हम, टॉर्टोय और फ्रॉग के between कौन सा है, क्या है, starfish, very good, starfish, frog and tortoise में between कौन सा है, आप बताईए, very good, इसमें बताईए, before कौन है, before, who is the before, very good, and after, very good, ठीक है, ये फ्री कार्ट से हैं, आप इनको लगाईए, set कीजे, कौन सा कार्ट कहां लगेगा, बताईए, very good, very good, last मजे बताईए, इननों में before कौन है, और after कौन है, आप कार्ट ये लगेगे बताईए, बिफोर कौन है, नाम बताईए, very good, और after, very good, इन्च करिए, very good, आप जाओ, ये, इस, go, अब ये मैंने एक केटरपिलर बना रखा है, आप बड़े भी बना सकते हैं, और छोटे बहुत सारे भी बना सकते हैं, मैंने यहाँ बिफोर, after, between, तो मैं यहाँ बिफोर पहले चेक करवाओंगी बच्चे से, यसी ये 11 है, तो 11 से बिफोर क्या बनेगा, नहीं मालूं, 10, 9 से बिफोर, 8, 7 से बिफोर, 6, 5 से बिफोर, 4, 3 से बिफोर, 2, तो यह पुपर नमबर हो गया, अब मैं बच्चे को बोलूंगी between बताईए, 11 बिफोर, 13, तो हो गया हमारा 12, 13 बिफोर, 15, 14, तो यहाँ between का आप कर लीजी, between के लिए लग से भी बना सकते हैं, फिर 20, 20 after, 21 तो after, after, आप 1 by 1 लिखवाते जाएंगे, तो यह तो एक तर नमबर हो गया, यहाँ पर यहाँ बीच में column छोड़ दीजेगा, तो यह भी एक अच्छा option है, between, after, between, before के लिए, friends, I hope कि आपको मेरा before, after, between, मेरी यह जो idea है, मैंने दिया है, वो आपको अच्छे से समझ में भी आ गया होगा, और ट्रिक अच्छी लगी होगी, तो प्लीज लाइक कर दीजेगा, वीडियो, and मेरा channel subscribe नहीं किया, तो please कर दीजेगा, thank you watching my video, channel subscribe कर देंगे, तो मैं और बहुत अच्छी चिप्स ला रही हूँ teaching की, तो please आपको notification मिलता रहेगा, thanks once again, watching my video, have a nice day, thank you once again, watching my video, have a nice day,